अक्सर आपने वेबसेट्स पर देखा होगा कि वेबसेट्स जो है वो उसमें काफी हैडिंग्स होती है एक मेन हेडिंग होती है और फिर नीचे सब हेडिंग्स भी होती है और उसके बाद वो content जो है डिवाडीड होता है इन हेडिंग्स क्या है और यह important क्यों है SEO में Google जहां पर यह देखता है कि आपका keyword title में आ रहा है आपका keyword description में आ रहा है आपका content आपके content में keyword बार-बार repeat हो रहा है तेकि वो यह भी देखता है कि क्या वो headings में भी आ रहा है कि नहीं इसलिए हमारे लिए HTML की headings है जिनको simple headings भी आप कह सकते हैं या content headings कह लें वो भी बहुत important है क्योंकि Google समझता है कि अगर आपका एक word important है या आपका एक topic है पेज के बारे में तो वो बार-बार जब repeat होगा तो वो headings में भी repeat होगा headings की तकरीबन 6 types हैं HTML के अंदर और वो कुछ इस तरह थे आपको नजर आएगा कि H1 सबसे important होती है यानि सबसे ज़्यादा main जो importance है वो है H1 को दी जाती है और यह normally एक page पे एक होती है अकसर लोग या argue करते हैं कि H1 एक page में दो भी हो सकती है लेकिन कुछ और से पहले तक HTML 5 से पहले तक यह माना जाता था कि HTML की heading H1 एक ही होनी चाहिए हर page के उपर अगर एक भी नहीं है तो भी मसला है और एक से ज्यादा है तो भी मसला है आपको अकसर टूल्स भी यह as an issue error बताएंगे तो आपको यह धियान में रखना है कि आपने जो एक main page का title है या main page का नाम है उसको H1 assign करना है या आपने developer से assign करवाना है इस से फाइदा यह होगा कि इस H1 में जो भी आप लिखेंगे वो Google consider करेगा optimization के लिए तो अगर आपने mobile phones in Pakistan का page बनाया है तो mobile phones in Pakistan को H1 आप as a page title भी लिखेंगे ताकि जब Google उसमे crawling के लिए जाए आपके page के उपर तो वो ना सिर्फ mobile phones in Pakistan title में देखे ना description में देखे बलके वो heading में भी देखे और पिर आपके उसके बाद content में भी देखेगा इसी तरह से H1 के बाद H2 से लेकर H6 सक different heading हैं यह style पर भी depend करता है कि आपकी website की styling क्या है तो आप यह इस website जब design करवाएं या website जो भी आप theme यूज़ करें उसमें make sure यह करें कि आपको main page title H1 एक दफा ही आए उसके बाद जससरा से आपका content layout spread out है जससरा से आपका sections बनते चल headings use कर सकते हैं बहुत जगा use नहीं कर सकते हैं क्योंकि वो depend करता content के ओपर क्या है अगर आप content 500 words तक है तो maybe आप 2-3 headings use कर लेंगे आप उसको H2 में या H3 में divide कर सकते हैं यह चीज़ आपने याद रखनी है कि इसका sequence कोई भी नहीं है यह ज़ूरी नहीं है कि H1 पहले आए H2 बाद में आए H3 बाद में आए सिक्वेंस मैटर नहीं करता आप यह भी मैटर नहीं करता कि H2 कितीं दफ़ा है तो H3 कितीं दफ़ा है गूगल सिर्फ यह देखता है कि H1 में क्या है और उसके बाद H2, H3, H4 में क्या क्या जो है वो उसमें क्या क्या शोर है उसके बाद यह है कि उसमें जो चीजें आपने as a keyword डाली हुई है, Google उनको prominence देता है तो आपने make sure यह करना है कि अगर आपका main keyword है, वो H1 में डाल दें अगर आपके supplementary keywords हैं, यानि कि जो ग्रूप में हमने keyword decide किया था main keyword को जब आप H1 में डाल चुके होंगे, तो H2 में भी एक दफ़ा यूज कर लें पर H2 में एक दफ़ा दूसरा keyword यूज कर लें, या फिर H3 में एक दफ़ा synonym यूज कर लें इस तरह से आप spread out कर सकते हैं अपनी heading को HTML में ये जो आपको heading नजर आएंगी, वो कुछ इस तरह से लिखी जाती है कि H1 का tag open होगा, उसमें value आएगी, उसके बाद H1 का tag close होगा इसी तरह से H2, H3, H4, ये सब चीज़ें आपको मिलेंगी लेकिन अगेन ये तब आपको चाहिए होता है जब आप HTML में काम करते हैं सवाल ये है कि इसको अगर हम लिखना चाहें तो हम कैसे लिखते हैं उससे पहले मैं आपको ये दिखाऊंगा कि live एक example ले ले लेते हैं ये वेबसाइट के उपर या पेज के उपर ये headings किस तरह से नज़र आती है सब आपको example दोंगा डिजी स्किल्स की website की ही कि किस तरह से हमें page का layout नज़र आता है और उसमें headings कहां कहां पर लगी होई हैं आए देखते हैं जैसे कि आप मेरी स्क्रीन पर देख सकते हैं कि मैंने डिजी स्किल्स की website open की है इसमें आप देखेंगे कि उपर header है नीचे menu है फिर ये video चल रही है उसमें sections बने वे है content जो है different sections में उन्होंने break किया वा है और आपको content digestible बनाया वा है ताकि आप उसको understand कर सके है इसमें headings कहां पर हैं तो आपको ये बता दूँ कि ये जो success stories लिखा हुआ ये basically एक heading है और इसके बाद ये popular courses लिखा हुआ ये भी heading है उसी तरह से अगर आप नीचे जाते जाएंगे तो ये news and events भी heading है और फिर vision and mission ये भी heading हैं लेकिन आप ये देखेंगे कि vision और mission एक ही तरह की दो heading हैं ये हो सकता कि h3 है और ये news and events और ये अपर जो popular courses हैं ये एक ही तरह की दो से तीन different heading हैं जो कि vision और mission से different हैं so possibility है कि ये h2 होंगी या h4 होंगी अब इसको check करने के लिए आप क्या कर सकते हैं आप इनको उपर right click करें तो आप inspect भी कर सकते हैं ये inspect से भी आपको source code नजर आता है ये right search पर आपको source code नजर आजएगा ये आप आप देख सकते हैं कि मुझे ये h2 बज़र आ रहा है इसको popular courses में लेकिन अगर आप मैं इसको source में देखना चाहें तो हम वैसी ही इसको मैं copy करूँगा और फिर मैं right click करूँगा view page source में जाऊँगा और यहाँ पर मुझे जब इसका source code load हो जाएगा मैं ctrl f करके find करूँगा अपना text और मैं जहाँ पर इसको paste जब करूँगा तो वो मुझे बता देगा कि ये पूरे html में ये content कहाँ पर published है आप देख सकते हैं कि इस row में ये content है h2 ये बिलकुल उसी तरह से visible है जैसे हमें front में नज़र आ रहा है लेकिन यहाँ पर ये आपको नज़र आ रहा है कि ये h2 है ना कि h3 या h1 या keyword heading है इसी तरह से गरा हम इचे scroll करेंगे तो हम ये देख लेते हैं कि vision और mission ये h1 ये h2 ये h3 इसमें क्या लगा रहा है मैं इसको check करके inspect किया तो आप inspect में देख सकते हैं कि ये भी h2 है लेकिन इनकी design different है so headings में आप normally keywords spread कर सकते हैं अगर मैं c की example लोग तो जहां popular courses लिखा हो है वाँ popular online courses भी हो सकता था क्योंकि possibility है कि अगर digi skills अगर online courses provide कर रहे हैं तो online courses एक keyword हो सकता है जो यहाँ पर add हो सकता है तो अगर इसकी optimization करना चाहें तो मैं यह चाहूँगा कि हम यहाँ पर एक online word add कर दें ताकि अगर popular courses की बज़ाए popular online courses लिखेंगे तो google को यह लगेगा कि यह website यह page यह online courses के बारे में है जैसे कि आप में देखा कि dg skills के उपर जो page divided था वो different headings में था उसमें कहीं पर h2 तो कहीं पर h3 use हो सकता था h1 हमने नहीं देखा हमने बाकी headings नहीं देखी लेकिन यह matter नहीं करेगा यह matter तब करेगा जब किसी website की SEO करेंगे और अगर आपको लगता है कि कोई is missing है h1 नहीं है तो आप अपने client से कहेंगे या आप अपने developer से कहेंगे कि उसमें h1 डाले अगर आपको यह लगता है कि उसमें h2 यह 3 ज्यादा दाफा यूज हुआ है तो आप उसको change करवा सकते हैं लेकिन ultimately goal हमारा यह है कि जब भी हम adding use करें उसके अदर हम proper keywords यूज करें तो वो एक अच्छी आपकी optimization tactics होगी जिससे Google आपको फिर rank करने में जो है उपर आपको लेकर आएगा अगर आप यह headings को miss कर देंगे अगर इसमें आप content यह keywords नहीं add करेंगे तो possibility है कि आपकी SEO में आपको वह ranking या वह number ना मिले जो आप इस heading से win कर सकते थे